Hello student, welcome to our channel Mohsin Explain GSEB Made Easy. Now in this video we are going to understand the question which change occur in the weather due to the increasing height from the sea level. अब जब भी हम जितना ज़्यादा हम समुद्र तल की ऊंचाई से हम ऊपर जाएंगे, मतलब हाइट की तरफ जाएंगे, तो उससे मौसम में, वेदर में क्या बदलाव आएगा, हम ये चीज़ यहाँ पे हम समझेंगे। चलिए आंसर को हम समझते हैं। So the answer is from the height from the sea level, the temperature and the pressure of the atmosphere decreases as we go higher from the sea level. अब एक सीधी सी बात है, जितना ज़्यादा हम ज़मीन से या समुद्र तल से आसमान की तरफ जाएंगे, स्पेस की तरफ जाएंगे, तो उतना ही ज़्यादा टेम्परेचर ड्रॉप होगा, यानी कम होता जाएगा। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, generally the temperature decrease by 1 centigrade for every 165 meter और by 6.5 degree centigrade for every 1000 meter. इसको दो तरीके से बत-, समझाया गया है कि अगर हम ज़मीन से 165 मीटर ऊपर गए तो टेम्परेचर तकरीबन 1 डिग्री डाउन हो जाता है। इसको अगर मैं और इजी कर दूं तो अगर हम ज़मीन से 1 किलोमीटर ऊपर जाएंगे तो टेम्परेचर तकरीबन 6.5 डिग्री नीचे हो जाएगा। मतलब अगर अभी मेरा अगर जहाँ पर जहाँ पे अगर हम ज़मीन पे हैं उसका टेम्परेचर 34 डिग्री या 35 डिग्री है, ठीक है, आप जैसे ही 1 किलोमीटर ज़मीन से आसमान की तरफ जाओगे तो टेम्परेचर ड्रॉप होके सीधा 27.5 डिग्री सेंटीग्रेड डाउन हो जाएगा। सो, सबसे पहला तो ये आप दिमाग में रखिएगा कि जितना ऊपर हम जाएंगे टेम्परेचर उतना ही नीचे जाएगा। So every layer of the air exert pressure over the underlying layer. अब यहाँ पे जैसे आप जानते हैं कि हम जैसे जैसे हम एटमॉ ऊपर जाएंगे तो लेयर होती है, जैसे एटमॉस्फेयर, मेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, ये हमारी लेयर होती है। हमारा एटमॉस्फेयर जो है काफ़ी सारी एयर के प्रेशर की वजह से बना हुआ है। सो, जो हमारे एटमॉस्फेयर के ऊपर की जो लेयर है वो क्या करती है, हमारे एटमॉस्फेयर के एयर प्रेशर पे वजन प्रेशर करती है। As we go higher the air layer are less in number और थिन। हमारे एट सबसे डेंस पॉपुलेशन, सबसे डेंस एयर है वो हमारी है, हमारी एटमॉस्फेयर। उसके ऊपर एयर लेयर है पर लेकिन वो इतनी ज़्यादा डेंस नहीं है और थिन है। So the air pressure decreases, और जितना ज़्यादा हम ऊपर जाएंगे एयर प्रेशर डिक्रीज होगी। इसके लिए मोस्टली ऑफ टाइम आपके देखा होगा कि जो भी स्पेस में जाते हैं या फिर पहाड़ों पे एकदम हाइट पे जाते हैं वो लोग अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर रखते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा हम ऊपर जाएंगे उतना ही एयर प्रेशर कम होगा और वहाँ पे हमें सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। That's why air remain cool in higher mountainous region. इसकी वजह से हमेशा ऊंचे एरिया में क्या होता है कि हमेशा जो हवा रहती है वो ठंडी रहती है। Example, there is much heat in the plain of northern Gujarat, while hill station at Mount Abu, which is nearby, enjoy the pleasant weather during summer. अब फॉर एग्जाम्पल अगर हम अभी गुजरात सूरत में हैं, यहाँ पर का अभी अगर हम टेम्परेचर माने 34 डिग्री है, 35 डिग्री है, लेकिन यही आप अगर सेम टाइम पे दूसरे दिन अगर आप माउंट आबू पहुंच जाओ तो वहां पर ना टेम्परेचर आपको ना ठंडा मिलेगा, प्लेजेंट। क्यों? क्योंकि वो तकरीबन देखा जाए तो सूरत से आबू तकरीबन आपका 2-3 किलोमीटर हाइट पे है, तो जैसा कि कहा, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे वैसे वैसे हमारा ट-, जो एटमॉ climate, अ, climate जो है वो ठंडा होना चालू हो जाएगा। सो, ये यहाँ पे हमने समझा कि टेम्परेचर हाइट पे हमने यहाँ पे ये जाना कि जितना हम ऊपर जाएंगे टेम्परेचर उतना डाउन होगा। Altitude increase the rainfall where high peak of Himalaya remain snow clad throughout the year. अब altitude जैसे जैसे हमारा जो वाटर वेपर है वो ऊपर की तरफ जाता जाएगा, टेम्परेचर डाउन हो रहा है तो वाटर वेपर धीरे धीरे करके कंडेंस होगा, ड्रॉपलेट में कन्वर्ट होगा और फिर बारिश होगी। So very high peak of the Himalaya, इसीलिए जो हमारे हिमालय की जो हाई पीक है वो आप मानो तकरीबन ज़मीन से, समुद्र तल से आपकी 4 से 5 किलोमीटर ऊपर है। तो 5 किलोमीटर भी अगर एवरेज मान के चलें, अगर अभी हमारे यहाँ पे सूरत में टेम्परेचर 35 है और हिमालय अगर 5 किलोमीटर ऊपर है तो कितना डाउन होगा, 6.5 इंटू 5, तकरीबन वहाँ पे आपका टेम्परेचर 0 डिग्री के आसपास होगा। सो, जैसे ही वाटर वेपर ट्रैवल करके हिमालय के पास पहुँचता है, ठंडा होता है, वो ड्रॉपलेट बन जाता है और बारिश हो जाती है। और जितना ज़्यादा फिर ये वाटर वेपर हिमालय की तरफ ट्रैवल होगा और कुछ टाइम के बाद वही आपका वाटर वेपर स्नोफ्लेक में बनकर स्नोफॉल होगा। So in the mountainous region of Assam and Meghalaya there is more rain with increase और हाइट। इसीलिए आसाम, मेघालय यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है क्योंकि ये जो है ये बहुत ही ज़्यादा हाइट पे बसा हुआ है। So in this way this question ends over here. Anyone having any doubt, any query, they can comment me in my comment box. And इस चैप्टर के रिमेनिंग क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं, उनकी वीडियोस के लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you very much.